दोस्तों, साउथ अफ्रीका ने गुरुवार 27 जून को त्रिनिदाद के ब्रायन लारा स्टेडियम में खेले गए टी बीस वर्ल्ड कप 2024 के पहले सेमीफाइनल मैच में अफगानिस्तान को 9 विकेट से रौंद दिया। इस जीत के साथ ही साउथ अफ्रीका पहली बार किसी फॉर्मेट के वर्ल्ड कप फाइनल में पहुंच गई है। इस मैच को जीतने के लिए अफ्रीकी टीम के सामने सिर्फ सत्तावन रनों का लक्ष्य था, जिसे उन्होंने एक विकेट खोकर हासिल कर लिया। इस मैच के दौरान दोनों टीमों के खिलाड़ियों के बीच काफी गहमागहमी भी देखने को मिली। ऐसा एक नजारा तब देखने को मिला जब अफगानिस्तान के कप्तान Rashid Khan बल्लेबाजी कर रहे थे और अफ्रीकी तेज गेंदबाज Anrich Nortje गेंदबाजी कर रहे थे। अफगानिस्तान की पारी के सातवें ओवर में नॉर्किया ने अपनी रफ्तार भरी गेंदबाजी से राशिद को काफी परेशान किया और तभी वो राशिद को कुछ बोलते हुए भी दिखे। Rashid Khan भी पीछे नहीं हटे और वो भी इस तेज गेंदबाज से जा भिड़े। इसके बाद जब ग्यारहवें ओवर में इन दोनों का फिर से आमना सामना हुआ तो नॉर्किया ने Rashid Khan को क्लीन बोल्ड करके ये जंग जीत ली। इन दोनों खिलाड़ियों के बीच हुई इस बैटल का वीडियो अब काफी वायरल हो रहा है।